कहानी के शुरू में हम एक अंजान आत्मी को चाइना के पोर्ट पर दिखते हैं छुपते हुए वो यहां कुछ चोरी करने आया था पर पकड़ा जोता है वो यहां यॉर्बियन सोल्जर्स के हाथों जिन्हें शौयू नामी लडगी लीड कर रही थी इससे पहरे कि वो इस इ पीचे पड़े एक पिच्री से एक खतरनाक हाथ बाहर निकल कर उसाथनी की करदन पकड़ लेता है यह मॉंस्टर बना इंसान चंद ही सेकिंड्स में इस आत्मी को मार चुका था उसके हाथ में पक्री हुई मर्शल भी उसके हाथ से गिर जाती है जिसके चुनते यहां पू करने के लिए एक नदी में चंप कर देता है और ऐसे सभी सोल्जर्स के हाथों बच जाता है अंगे सुबहा हम अस्तबल का सीन दिखते हैं जहां जब एक आत्मी अपने घोड़े को घास चाल रहा था तो उस घास में चुपा उसे यह मॉंस्टर बिजाता है जिसे देखकर वो बुरी तरह डर चुका है वो इसे भूत समझ रहा था डर कर यह आत्मी यहां से भागने लग चौता है और मॉंस्टर इसके पीछे था इसी दुरान हमें गूर्ती हुई रस्सी दिखाए जाती है जो कुछी सकींड में उस मॉंस्टर की गर्दन चली पढ़कर उसे पकर चुका है अब उसके इलाज के लिए यह लोग आठ थर्टीन नामी डॉक्टर को गुदाने का फैसला करते हैं जो यूजप से अपनी मेडिकल की स्टडी करके आए थी दूसरी तरफ बारा हम शोयू को देखते हैं जो अपने बॉस के पास है बॉस उसे अपनी एक्सपेरिम उसाधी और साहथ ही बहुत से एक्फिशन कैमिकल भी यहियी थे यहां से निकल कर शोयू पोर्ट पोउस प्याशा थे जहां पर अध्याती आख जया जा जाते हैं जूसे सभ्यों के दोनों स्टुच्निंट ने बड़दे लजाते हैं जिस लड़ाईकों रोकने के लिए 119 यहां आकर सब कुछ रोकता है और गलत वहमी को दूर करने की कोशिश करता है और इसे सब के दुरान वोके का फाइदा उठाते हुए शोयू वेहां का घोड़ा लेकर भाग जाती है भागते हुए उसके मॉम का नेकलिस नीचे के जुका था जो वेहां का एक स्टोरेंट उठ जो खोड़ी की जगा इस पकी को चुला रहा था वह थक जाता है और लास्ते में उनकी गाड़ी को रोक देता है उनकी गाड़ी एक हॉस्पिटल के आगे रुकी थी जहां बहुत जाता रश्था यहां पर शोयू का बॉस एक स्पीश दे रहा था के पुराने वक्तों भी चाइनीज लोगों को अपने कंट्रोल में करने किलके योर्पियन लोग चाइनीज को अपने बनाई ड्रुक्स का आदि कर शुके थी इसे यह सौमिन नाम का यह आत्मी ड्रुक्स को छोड़ने का इलाज फ्री में करने का वादा करते हुए सब को नशा छोड़ने का मश्व करतिया करता था जिससे बहुत से चाइनीज लोग मारे बिचा चुके थे वो अपने इन एक्सपेरिमेंट से इसानों को ताकतवर बनाना चाहता है और यहां पर फिहांग और आर्ट-13 दोनों फिहांग के घर पहुचते हैं और उस मौस्टर बने इनसान का इलाज शुरू हो जाता है जिसके बाद आर्ट-13 फिहांग को अपनी यूरप से सीखी हुई तेलवार बाजी दिखाती है जिसके मुव्स को फिहांग चंद सेकेंड्स में ही फिल करतेता है और उसे कहता है कुंफू सीखने का जिसकी मदद से वह अपना अच्छे से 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 कर सकती थी इ जोब अपलाय करने के लिए जाती है यह बही आदमी है जिसके हॉस्पिटल में अचीब और गरीब एक्सपेरिमेंट्स होते हैं वो इस वक्त शॉयू को उस मॉंस्टर बनी इंसान को ढूडने का कह रहा था जिसका फिहांग इलाज कर रहा है क्यारित नहीं उनके ऑफिस मे कुछ टेस्ट करने के लिए और इसे शॉयू को पता चल जाता है कि जिसा आतमी को वो ढूडन रही है असल में वो फेहॉंग की कॉलेज में है यह बर वो फोरण जाके अपने बॉस को करती है और प्लाइज बनाती है रहत में ही उस मॉंस्टर को मारनी का लेकिन सो में उसे क जा जाती है कि उसके ब्लाइट में संथैटिक ड्रॉक्स हैं जो कि आहां ड्रॉक्स से कहीं ज्यादा ताकतवर हैं इस आतमी के लाज के लिए वो शॉयू से मदद मांगती है और शॉयू उसे एक इंजक्शन दे दे देती है जो खर आकर आर्ट 13 सबसे छुपकर उस इंसान को लगा चुकी थी यह सब लोग मिलकर जब खाना खा रही थी तो अचानक से वो मॉंस्टर बना इंसान बागलो की तरह चिलाने लगा था जब सभी लोग उसके पास जाकर उसे देखते हैं तो इसकी वीन्स बिल्कुल गाली हो चुकी थी वह एक भ्यानक मॉंस्टर में कि यह सब उसकी वज़ा से हुआ है दूसरी तरह सौमिन अपने एक्सपेरिमेंट्स में भी सी था जो अप कामयाप भी हो रहे थे उसकी बनाए हुए ड्रक से उसके टेस सब्जेक्ट यही इनसान बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बंदे जा रहे थे इस टाइम भी जिस इनस के पास वाले रेस्टरॉंट में सेलब्रेट करना था अहां थर्टी उसका यहां वीठी करती रह चाती है और फेहॉंग एक बच्चे को किटनाप होने से बचाने में फसकिया था बच्चे को बचाने के बार वो गुड़ों से लेटा है और फेहॉंग की कुंफूस गर्स द के पास चाता है लेकिन उसकी कोई बात नहीं सुने चाती क्योंके अथार्टिस को ड्रग माफिया यहीं सुमिन के साथ बिले हुए थी इन सबी मामलात को खतम करते हुए जब फेहॉंग रेस्टरॉंट में आता है तो देखता है कि आर थर्टी जा चुकी है जबकि दूसरी सब्सक्राइब करते हैं हम देखते हैं कि खर पर आर्ट थर्टी फेहॉंग से नराज है वह से मनानी के लिए संफ्लावर्स पे लेकर जाता है लेकिन अर्ट थर्टी नहीं मान दी इसे दुरां उन्हें उस मॉंस्टर बने इंसान की दर्थनाग आवाज से सुनाई दिती है फेहॉंग उसे चेक कर निकले चला जाता है और इतने में ही उसके स्कूल में तीन अन्जान लोग आ जाते हैं उसके वही दुश्मन जो सुमिन के साथ मिल चुके हैं पहली बार दबावी उन्हें लटकर नीचे गिरा देते हैं लेकिन दूसरी मरतबा ये तीनों आत्मी सुमिन की दी हुई ड्रॉक्स को ले लेते हैं जिससे ये लोग बहुत जादा ताकत पर हो चुके थे और अब अपनी नई मिलने वाई ताकत की वचा से उन्होंने फेहॉं को भी हरा दिया था अपने आपको हारता देखर फेहॉं के स्टूडेंस को भी खुस्सा आता है और ये एक साफ मिलकर उनके उपर हमला करने का फैसला करते हैं और ऐसा कहने पर फाइनली फेहॉं के दुश्मनों को हरा चुके थे जो हारने के बाद यहां रूके नहीं थे य इसका भी फेहॉंग जैसा कुम फुकस कूल है मास्टर वू फेहॉंग को अपना ओपनेंट तो समझते हैं लेकिन कभी लड़ने लड़ा नी क्या ख्याल उनके दिल में नहीं आया ये तीनों स्टूरेंट अपनी हार का बतलाने के लिए मास्टर वू को उकसारा शुरू कर देते हैं फेहॉंग से लड़ने के लिए लेकिन मास्टर वू ऐसा नहीं करना चाहते थे इसलिए उनका एक्स्टूरेंट उनकी चाहे में उन्धे वहीं ड्रक्स मिला कर देता है जो उनको सौ मिनने दी थी ये पीने के बाद वो भी उससे में लड़ने के लिए निकल जाते हैं कमजोर फेहॉंग अभी उठा ही था कि उसे मारने के लिए यहां पर शौयू भी आ चुकी थी इससे पहले कि फेहॉंग को मार देती यहां पर वो आत्मी जो मॉंस्टर बना हुआ था जोसका फेहॉंग इलाच कर रहा था वो शौयू के सामने आकर उसे फेहॉंग को कु जबके शौयू और वो दूसरा अथमी यहां से भाग चुकी थे फिरहां के स्टूडेंट अपने मास्टर को इस थालत में देखकर बहुत ही जादा घप रा चुकी थे आर्ट थी उनके पास आकर उन्हें पैने कोने समना करती है और सेर्जरी की तैयारी करनी को कहती है यहा उसके बोड़ी से साहरा दर्थ खाय पुचाता है और यहां मास्टर वो समझ आती है कि उनके स्टूरेंट भी उनके चाहे में कुछ मिलाया था जिसके बारे में पुछने पर उसके स्टूरेंट रोने लग चाते हैं और सच-चच मास्टर वो को बता देते हैं कि उन्होंने उनके चाय में एक यॉर्पियन मेडिसन मिलाई थी ये सुनकर वो आग पकोला हो चुकी थे इससे पहले कि वो अपने स्टूइन्स को कुछ करते उन्हें मालूम होता है कि उनके सब्स्टूइन्स यॉर्पियन ड्रक्स की आहादी हो चुकी है क्योंकि फेहॉंग से अपना बतला ले निकल लिए वो सुमिन के साथ मिल शुके थे और अब उसकी ड्रक्स की वज़ा से पूरी तरहाँ उसके कंट्रोल में थे यहाँ आट धर्टी जो फेहॉंग की सेर्चरी कर रही थी वो वश्कल सही सही लेकिन फेहॉंग की बाडी में से बुलिट निकालने में काम याब हुचाती है शुकर ये था कि उस बुलिट ने उसके दिल को नुकसाद नहीं पहुचाया था यहाँ शूयू सॉमिन को जाकर ये खबर देती है कि फेहॉंग को वो मार चुकी है अब यही पर सॉमिन उसे उसे जिंदकी का सबसे कर्वा सच myst यह बताता है कि सॉमिन के ड्रॉग्स और एक्सपरिमेट की वज़ा से ही उसकी मौः सागने के बार ये चानने के पाद कि सॉमिन ने उसे बहुट बड़ा ढ़ोका दिया यहां वो चाहती थी, कि सुमिन उसे मारेगा जरूर, और अगर तहीं वो सिफ रह सकती थी, तो वो फेहौं का घरी था, यहां फेहौं के स्टूडेंट से बहुत सारा खारमा किखाती है, और R13 के पारे में पुछती है, जो स्टूडेंट उसे बताती है, कि R13 तो हॉस्पिट को बताती है कि सौमिन ने वहां तरहा दरहा के ट्रैप्स लगाए हुए है चारों तरफ स्कूर्टी है महां तक जोना इतना असान नहीं लेकिन ये लोग फिर भी नहीं टेरते या आंट थैटीन जो चुक्के से फॉर्पीसी के अंदर से मेडिसन चुराने आई थी घलती से उ सौम बिना कर उसके उपर बंदू बांदेता है यही हॉस्पिटल के बाहर हम दिखते हैं कि फियाओं के तीनों स्टूडेंट भी पहुच चुके हैं उनमें से बहुत जाता बीमार होने का ड्रामा करता है ताके उन्हें हॉस्पिटल में एंट्री मिल सके लिकिन अंदर आत जाते हैं यहां कोई हावा में उड़ते हुए थापी सोल्जर्स को नीचे किराते हुए एंट्री करता है और यह और कोई नहीं बलके जखमी फिहांग है उसके साथ साथ शोयू भी यहां उनकी पदद के लिए आ चुके वो हॉस्पिटल को बहुत अच्छे से जानती थी इ आर्ट थर्टीन को ढूड़ने के लिए यहां इनका सामदा सौमिन के लोकों से भी होता है लेकिन वह बड़ी आसानी से उन्हें हराते हुए आगे बर जाते हैं फिहॉंग अब उस कैद खाने तक बहुच गया था जाबे बहुत से चाइनीज लोगों को एक्सपेरिमेंट के लिए रखा गया था उसके साब ने उसकी तैलाज भी थी यानी आर्ट थर्टीन जिस से बादा गया था वो आर्ट थर्टीन को बचाने के लिए भालता है लेक फिहॉंग के स्टूडेंट सारी इलेगल ड्रॉक्स को तबाह करने का काम शुरू कर रही थे लेकिन यहां पर आज आता है मास्टर वो कहा एक स्टूडेंट वो अपने आपको उसी ड्रॉक्स से इंजेक्ट करके बहुती ताकतवर बना के इन से मुकाप्ला करता है इस सेक्टरी आकर उस लड़के के उपर गुसा करता है जिसे उसने इन्हीं रोकने का काम दिया था उसे बिए उनलड़का उस सेक्टरी को ही गर्दन तोड़ कर मार देता है उसे अपनी हार का इतना घुसा था कि उससे बरदाश नहीं हुआ वो किसी तरह अपने सामने वाले य काबला करना मुश्किल लग रहा था ऐसे में वो दुपारा अपने अंदर ड्रॉक्स को इंजेक करता है और इस मर्तबा ओवर्डोस होने पर खुदी मर जाता है दूसरी तरफ फेहॉंग जो मास्टर वू से लड़ रहा था वो देखता है कि मास्टर वू ने भी अपने आपक अपने से दूर करतेता है लेकिन ड्रॉक्स के असर में मास्टर वू दुबारा खड़े हो जाती है उसे में वही चैन अठा लीता है जिसके वदद से फेहॉंग ने उसे मारा था वो फेहॉंग को इस चैन के वदद से गले से पकड़ लेता है इस बुरे तरीके से कि जैसे वो पैरालाइस हो गया था कैद खाने में मुझूद सब लोग चुरे लड़ाई देख रहे थे वो फेहॉंग को बचाने के लिए मास्टर वू की जजीर को पकरने की कोशिश करते हैं लेकिन कोई भी स्यादा कुछ नहीं कर पाता फेहॉंग गिर चुका था वो हारने के करी ही किया मास्टर वो को मारके हरा ही मास्टर वो के हाती ही यहान पर 100 में एंट्री करता है जसने आसल में आर्ड 13 को बनदी बिनाए हुआ हु nuclear होHe को टांन में गोली मार देता है ये देखकर आर्ड 13 ट Above defined चाती है से कहता है कि तुम इस योर्पियन आत्मी को हरा देना और अपने लोगों को सिरूर बचाना यह कहते ही वो मर चुका था यहां दिखाया जाता है कि फ्रहों के सभी साथी और शॉयों की यहां दक पहुच चुके थे उन्हों ने वहां पहले सारी ड्रॉग स्पीड दबा कर दी फ्रहों जल्दी से अपने सभी स्टूरेंट्स और शॉयों को चुकने को कहता है जिसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता सौमिन के सामने निकला सौमिन को लगा श्याइद फ्रहों कर रहा है लेकिन असल में फ्रहों तो आर्ट 13 को किसी मूव का इशारा कर रहा था आर्ट 13 यह यहां उसकी बताई हुई मूव इस्तेमाल कर दिया है तो सौमिन पीछे जाकर एक बड़े से बॉक्स में गरता है इस बॉक्स में उसकी बनाई हुई ड्रॉक्स बोतलों में बन थी बॉटल्स टूर कर उसके जिससमें काश लगने की वज़ा से यह ड्रॉक्स उसकी करवा लेते हैं और इस बॉक्स अपने प्यार का इजहार भी रहते हैं जो सुनकर फेहों के भी खुशी का ठीकाना नहीं रहा था क्योंकि वो भी बहुत पहली से ही आर्ट 13 को पसंद करता था यह सब लोग फेहों को लेकर उसके घर चले जाते हैं और कहानी के आफरी सीन मे हमें दिखाया जाता है कि शोयू भी आवेहों की स्टूडेंट बन चुकी है यह सब ही लोग एक साथ मिलकर हुशी से रहते हैं और इन्हीं को दिखाते हुए यह कहानी यहां खत्म हो जाती है